तो गाईज पिछली वीडियो में तो हमने जैसे इंस्टागाम का जो मेकैनिजम होता है पोस्ट लाइक और डिसलाइक करने का सेम एक्जक्ट हमने बना लिया था और हमने जो पोस्ट की आईडी के वेसिस पे उसके कितने लाइक्स है हमने वो भी फाइंड आउट कर लिये थे तो आज हम क्या करेंगे आज हम अपने एक कमेंट जो राउट है वो क्रेट करेंगे यूजर कमेंट भी कर सकता है यूजर कमेंट डिलेट भी कर सकता है और पोस्ट के जितने भी कमेंट से उनको केट करेंगे तो चलिए एक फॉल्ट बना लेते हैं कि यह मेरा कमेंट राउट सोगया और सेम ज़्य हो मेरे लाइक राउट साय लाइक राइक कंट्रोलर रहे जैमेज इसके कुछ में लुख होने वाले है तो मैं इसी को क्विज करूँगा कि मैं मत में डाउट हो गया तो कमेंट राउट यस comment.controller.js ओगे like controller को मैं copy paste करूंगा same as it is क्योंकिस में भी हमने हमार account increment होगा और decrement होगा और like करा होगा simple हमने यहाँ पर like dislike किया था तो इसका नाम हम रख लेंगे create comment या add comment, add comment, delete comment पोस्ट कर्मेंट ओके ओके ओधराइजेशन टोकनाज में अरेड़ी गयावा है हमने अपने राउट सेक्यूर किये हुए है तो like controller की जंगा हो जाएगा comment controller comment controller में चलते है फंक्शन से बनाते है जैसे add comment delete comment, delete comment, delete comment, save किया यहाँ पी आए add comment करने देंगे इसको के कमेंट को प्रिट कर लेता हूँ पोस्ट कमेंट्स के असे यह बंदावी पास्ट करने था आए इसकान मेस है हुए है यह यह पी पेस्ट कर लेता हूँ पोस्ट कमेंट्स देखे अभी हम यह चेंज करेंगे हम डिरेक्ट कोपी पेस्ट कर रहे हैं ताकि हमें स्टार्टिंग से सब कुछ लिखना ना पड़े होगे राउट्स डिफाइन होगे डिलेट कमेंट पोस्ट कमेंट और कमेंट कंट्रोलर भी बन चुका है तो आप आप इंडेक्स में जाके इसको रिजिस्टर कर देंगे अगर कि में देखे मेरा एक फ्रेंड था अभी शेक नोट जेख पर उसने में इसको यह फॉल्ड जो फॉल्ड श्ट्रक्चर है नोट जेस्स का उसने मिर को ऐसे करने के लिए आइट इंक बीकन से इंस्पायर किया था कि आप ऐसे फॉल्ड श्ट्रक्चर रखते हम नोट जेस्स में क्योंकि जो मैं ऑफिशली जो डेवलपर हूँ वह मैं रियक्नेट अभी डेवलपर हूँ तो बट अभी शेक को काफी मतलब ज्यादा एक्स्पिरियंस हा स्टार्टिंग से नोट जियस में तो मैं रिख से यह फॉल्ड श्रक्चर सीखा था बनाना कमेंट्स ओके ओके तो इसको करते हम दन कि रिख्वायर कोड़ फंग अब अब्जेक्ट अडिफाइन ओके कहीं यह एकमेंट पे यह दिक्कत दिये इसने है अधिक हम ने यह सेव नहीं की वायल कि हां वह में सेव नहीं की था अश्राग के इसने अरूर दे दिया था अकमेंट्स नाब्स हमने सेव कर दिया उसने यहाँ पर यह रिक्वाइर से को बैक फंक्शन बड़क एक ओब्जेक्ट एंडिफाइन ओके तो अब हम क्या करेंगे पोस्ट मैं पर चलते हैं पोस्ट मैं उपन करते हैं है कि अल्लायक डिसलाइक का बन चुकी है हमारी क्वैरी जब हम बना ले वाले हैं उकिसको इनको बंद कर देते हैं है अपकी तोड़ा केलियर हो जадे अज हाए को कर पेस्ट एंप्रोश्ट होगा ऐड कमेंट को से कर लेते हैं इसका नाम लग लेके हैं एड कमेंट ओके यह एड्ड कमेंट हो गया एक हो गया डिलीट कमेंट डिलीट कमेंट इसका मेथड होगा डिलीट कर दिया है और इसको हम करते हैं डिलीट और यह होगा जो से लेते हैं इसको भी कि अपने क्लेक्शन भी साथ के साथ बना के चलना है और एक हो गया हमारा पोस्ट कर्मेंट इसको बीजिए कर लेते हैं ओके अब हम वेरिफाई भी कर लेते हैं यहां पे रिटल लगा देते हैं कि हमारा जो यह रिडिरेक्ट हो रहा है या नहीं एपी आई एड कमेंट कि दिलेट कमेंट सब्सक्राइब और फोस्ट क मेंट कि चलिए एप्या हिट करते हैं एड कमेंट हिट किया हमने इसमें उच्छाराइशन टाकन लगा रख तो यह देगा अज्ट पर टाकन इसमें हैं मेरे कासी और इसमें यह चैन्सल किया डिलिट पर गए प्रिट वाला चेक कर देंगे रेकन किया जड़ीर और में प्रिमिप्स के में प्रिट के कुन है अब हम अपना लोजिक लिखते हैं हम चलते हैं कमेंट रामेंट में इस फाइल को बंद कर लेते हैं थोड़ा जों कर लेते हैं एड़ कमेंट तो हमने मोडल तो अभी तक बनाया नहीं एड करने से पहले तो हम कमेंट नाम का एक मोडल भी क्रिएट कर लेते हैं तो सेम एज इस यह लाइक वाला होने वाला है बस इसमें एक एक्स्ट्रा फिल्ड आ जाएगी इसमें क्यूंकि हमने यूजर आईडी भी लेनी है पोस्ट साथ में हमारा आ जाएगा कमेंट टाइब स्ट्रिंग रिक्वाइड तो डेट से सेम एज इस यह हमारा बने गया लाइक्स की तरह कमेंट और सेम इसका लोजिक भी उसी की तरह काम करेगा और बाद में इसको हम अभी सिंपल ही रखेंगे कि यूजर एक कमेंट करें दूसरा करें तीसरा करें हम उसमें एनलेवन लाइक इसमें जैसे इस्टाग्राम पर होता है कि हम कमेंट का भी रिप्लाई कर देते हैं और रिप्लाई का भी रिप्लाई कर देते हैं वह भी और इतने देप्थ में इन चीजों में नहीं जाएंगा वहना काफी जादा कंफ्योजन हो जाएगी हम step by step करेंगे क्योंकि इसलिए भी आगर देखे गाइस अगर मैं आपको पता हूं यह जो हमारी पॉस्ट राउट है इसलिए पॉस्ट का तो अच्छा लोजिक लिख है जब हम पॉस्ट को गैट करेंगे न तो इसमें काफी ज्यादा लोजिक्स लगने वाले है लोजिक्स इन दे सेंस मैं चोटा सब एक पेजिनेशन लगेगी साथ में अब भी लाइक आप इंस्टाग्राम पे जाते हो तो वह सब कुछ उसमें होगा तो इसलिए मैं आपको धीरे-धीरे अपना यह जो इसका एडवांस लेवल है वो इसको इंक्रीज करते जाएंगे बेसिक लेवल से तो चलिए बैक टूदा टोपिक हमारा यह मोडल है यह हमारा कमेंट का मोडल है अब इसको हमने यह देखिए जैसे यह लाइक था और यह भी सेम एज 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 इस ही रहे है बस इसमें क्या डिफरेंस हुआ हमने यहाँ पर एक कमेंट की फिल्ड एड़ कर गी क्योंकि हमने यूजर से कमेंट करवाना है और यह रिक्वाइड प्रू रखेंगे और पक्षी एज इस कमेंट स्कीम आओ गया अब हम चलते हैं अपने अकमेंट कंट्रोलर पर लाइक मॉडल यहां पर हम इसको लिख लेंगे जैसे की कमांट मॉड़ल और PostModel यूज होगा तो इसको आडम Candle एड़ करते ते पोस्ट id आईगी हमने लेनी लेनी है और साथ में हमने user की id भी लेनी है तिक है और जो भी comment में आएगा user id आईगी कमें neutral को लाइक मोडल में अब कमेंट मोडल, फाइंड नहीं करेंगे हम डारेक्ट इसको क्रियेट कर देंगे रिक्वेस्ट डोड पोडी ओके, लोचिक हम, एक्जिस्टिंग ये वाली चीज हम यहां पे यूज नहीं करने वाले हम फाइंड पाई आइड अपडेट यूज़ करेंग यह वाला भी यूज होने वाला यह डिलिट के केस में यूज होगा तो मैं क्या करता हूँ इसी को या मैं यह हटाई देता हूँ यह मैं हटा दिया ओके तो एक्जिस्टिंग लाइट नहीं हम डारेक्ट इसको को रिजल्ट लिख देंगे हम क्या कर रही है एकalen मौडल कर रहे है कौन सा कमेंट तो कमेंट मौडल कर रेट का टो कमेंटी मौड़र क्रियेट जो भी हमने यूजरा आईडी यूजर निएडी और कमेंट भेजा होगा उससे हमारा जो भन्होंगों डिमपास है मोगववदी इंट्री हो जाएकी मैं आप निसा भी दिवा दो देता हूं एक बार मुपन सैथे ऑभी हरं हमारी कोई भी नहीं हो इसलिए यहाँ परर कर्मेंट का भी नहीं होगा आप तो इससे साइड में रख लेता हूं तो यह मेरा यहां पर comment create हो जाएगा कैसे यह create method होता है मैं और इन चीजों के बार में आपको पता चुका हूं तो post model find by id तो इसमें post id जाएगी like count increment कर देंगे उसको true कर देंगे as it is same logic चलेगा हमारा like वाला send status 200 message comment edit successfully अगर आप data return कराना चाहिए तो करा सकते हो result चलिए इसको अब हम चेक करते हैं कि पॉस्ट मैं पर चलते हैं कि एड़ कमेंट बॉडी में रो में जैसन और जो हमने like डिस्लाइक में पॉस्ट आईडी यह वाली आईडी बेस रखी है सेम हम यहीं पर बेस देते हैं कि इसमें जाएगा कमेंट कमेंट हम इस इस फर्स कमेंट कि सेंड किया यह देखे कमेंट एड़ सेक्सेस्फुली अब हम चलते पने मॉंगो डी में इसको रिफ्रेश करते हैं पोस्ट में जाके कमेंट इंक्रिमेंट होना चाहिए जो भी हमने कमेंट किया था यह नहीं हुआ चेक कर लेते हैं क्या दिक्कत आई है कमेंट मॉडल मॉडल ओके हमने इसका डाउट चेंज नहीं किया था इसलिए दिक्कत दिया है हमाने यहां क्याना था मारा कमेंट ओके अब करते हैं सेंड चार सो तीन फॉल पी टांग इश्व आया है कुछ क्रियेट कमेंट मॉडल में चलते हैं कमेंट ओके फाइल सेव नहीं थी हमारी कमेंट मॉडल वाली इसलिए इसने इश्व दिया था इस फर्स्ट कमेंट अब हम चलते अपने डीवी में सिंग किय यह देखे कमेंट का यहां पे सेम अगया और डिस आ फर्स्ट मेंट और जिस पॉस्ट को हमने कमेंट किया होगा वहाँ पे हमारा कमेंट काउंट अंक्रीज हो गया होगा LIKE COUNT refresh il done were an selected हमने इसको किया पॉस्ट id 333 3 3 3 3 यह आपने वैसे होना चाहिए था रिफ्रेश द्वारा चेक करते हैं क्या में पॉस्ट मॉडल फाइन बाइड आपडेट लाइक ओके लाइक कांट हमने इंक्रीस कर दिया यहां प्याना था कमेंट कम्ट हमने कुछ जाद ही कॉपी पेस्ट कर दिया ओके होफ़ली अभी यह काम करेगा सेन रिफ्रेश यह देखें कमेंट कांट हो चुका है अब म यहां पर कमेंट कांट इंक्रीस हो रहा है तो यहां एड कमेंट का हमारा जो लोजिक का वह हमने लिख लिया है जो चीज यूज नहीं हो रही है तो इसको हम हटा देते हैं अब हम डिलीट कमेंट का लोजिक लिखेंगे और डिलीट कमेंट का करने के लिए सेम एडिस हमने जो यहाँ पर find by an id update किया comment count 1 किया है वो minus 1 कर देंगे तो चलिए हम post id से और comment id और user id बेज के अपनी जो भी comment के अंदर जो भी entries है comment schema में उसको delete कर देंगे तो हम delete comment में क्या कुछ बेजेंगे इसमें हम बेजेंगे कॉंस्ट एक तो हम बेजेंगे comment id जो की होने वाली है id और यह हम नामी लिख लेते हैं comment id और user id request.body ओके comment round में चलते हैं delete यह हमने इसका methods रहे है request.body और like model में हमने कुछ नहीं करना यह कॉपकी पेस्ट किया वा था delete comment comment model तो अब इसमें हम लिखेंगे find by id and delete find by id and delete इसको अटा देते है पोपलेट नहीं करना हमने कुछ okay तो इसमें underscore id क्या होने वाली है हमारी comment id और इसमें हमारा क्या है क्या है जैसे अगर मैं model चेक रहा हूं तो इसमें user id भी है user id same as it is तो हम यहीं भीजने वाले है या तो आप user id करके user id भी भी भेज सकते हो जो कि मैंने यहां से निकाला है तो direct आप ऐसे भी भेज सकते हो एक ही बात है वही उसकी key होगी और उसी type से उसकी value assign हो जाएगी तो जैसे यह मैं comment delete करूँगा तो मैं check करूँगा कि अगर मेरा comment delete हुआ है या नहीं तब मैं अपने dp में उसकी entry करा दूँगा अपने post model की तो अगर मैं console.log करूँ अब देखिए delete comment करेंगे और इसमें message भेज देंगे जैसे कि status 200 और डेटा में बेज देंगे हम comment deleted successfully ओके delete comment करते है delete comment post id इसी को हम कर लेते है body में रो में json save अब इसमें यूजर id बेजी और comment id बेजी comment की id जो हमने delete करनी है comment id user id comment की id अब हम अपने database से निकाल लेते हैं इमेंट्स में गई इसमें देखे user id 0 है d0 मतलब एक ही user ने सारे comment की वे है तो user id and comment id कोई भी ले लेते हैं यह वाले ले लेते हैं इसमें हमें आइडी मिल गई डिलीट कमेंट अब्जेक आइडी यूजर आइडी पोस्ट आइडी इस इस फर्स्ट कमेंट ओके और वहां पर हम काउंट भी चेक कर लेते हैं काउंड इसमें पोस्ट में थ्री था यह देखे यह टू हो चुका है और कमेंट में जाएंगे यह आप भी देखे यह टू दिख रहा है ओके तो अब हमने यह डिक्रिमेंट भी कर देना है अपना जो पोस्ट है इसको इसको भी हमने पोस्ट मोडल है उसको अपडेट करेंगे पोस्ट मोडल है उसको अपडेट करेंगे पोस्ट मोडल डोट फाइंड बाइड एंड अपडेट सेम हम एजटीजीशी को कोपी कर लेता हूं मैं ठीक है और देखे इसमें क्या आता है इसमें यूजर आईडी भी आ रही है पोस्ट आईडी भी आ रही है तो डिलेट कमेंट पोस्ट आईडी ओके कमेंट काउंट इसको हम कर देंगे माइनस वन नियू रही है और अगर कुछ गटबर हुई तो स्टेटस हम देंगे यहां पर आपके मैसेज भी देते हैं कमेंट नोट डिलेटेड आया है क्योंकि और डिलेटेड आया है क्योंकि और डिलेडी कमेंट आईडी वह एक्जिस्ट नहीं करती है क्यां क्यूंड इसकेश्काव दे मारे डीवि में अब कमeंट यह लेते हैं और पोस्त में देखते हैं अप यह कमेंट टू है अ कि अब यहां पर जाते हैं कमेंट आयटी बबटेंट करते हैंसे करते हैं अब यहाँ पे comment count 1 होना चाहिए perfect और comment count 1 अब मैं इसको भी delete कर देता हूं मेरा comment count हो जाएगा 0 दोबारा मैंने send किया देखिए यह false comment not deleted आएगा क्योंकि उससे हमने परले delete करते हैं यह empty हो चुका है और हमारे post में किसी भी comment count नहीं आएगा तो हमने comment add comment का logic लिख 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 लिया ठीक है और साथ में हमने delete comment का भी logic लिख लिख लिया अब हम logic लिखेंगे post comment में और इसमें साथ में paginations भी लगाएंगे दोनों में तो comment count get post comments है और यह get का method है तो इसमें query चलेगी इसको मैं आया कर देता हूं तो इसमें हमें क्या क्या चाहिए पोस्ट आइडी चाहिए येस पोस्ट आइडी के बेसिस पे हम अपने जो भी कमेंट्स है का जो क्या है सकात पोस्ट आइडी जो मैं मैं भी बहुत उससे जोपी मैंच करेगा उस पोस्कािड के सारी केमेंट उठाके मेंको दे देगा तो पोस्ट आइडी आ गया तो यहाँ पे हम लाइक मॉडल की जना करेंगे कमेंट अगे और पॉपलेट हमें वैसे पॉपलेट चाहिए होगा तो यूजर आइडी स्लेक्ट यूजर ने मैं फुल ने चाहिए होगा जिस यूजर ने आप हमेंकर पे कमेंट किया हुआ है है कि सिंपल हम इसको होएट भी करा देख लेते हैं यह काम करेगा कि रधारंस रखाली पहले यूजर भी देख लेते है बोस्ट में चलते हैं से आई-डव टा लेते हैं फार्स्ट वाली आईड उठा早 profess प्हblue झाच रुछ हम रहींksi कॉishकर रथिर्ट इसनुत्र नडश ने को अलना प्हों सिर्ट प्रूम को एम difficulty कि एज़िट एंडिफाइंड कि यह रिख दिया है अब सेंड करते हैं अब यह चलेगा ओके अभी कोई भी हमारे जो पोस्ट आइडी थी एक भी कमेंट एक्सिस्ट नहीं करता अब मैं क्या करूंगा कमेंट करेंट करूंगा अब मैं इंड करूंगा अब मैं हिट करूंगा अपना लाइड कमेंट यह देख्या में एक डेटीम्लिम्या और इसने कमेंट के यह वह भी आचका है तो अब मैं элемक्त मैं में सारे ओकते है writings साफлед होते हैं हम दोनों में पेजिनेशन इंप्लिमेंट कर देते हैं तो इसमें हम क्या कुछ भेजने वाले हैं एक तो भेज़ेंगे लाइक पेज पाइडिफोल्ट वन ओके और लिमिट रख सकते हैं तो पेज लिमिट तो हम पहले सबसे पहले टोटल पोस्ट या टोटल कमेंट्स इंगाए लेते हैं जर्से टेट कमेंट मोडल टोटल अदों य्कलिए निकलता है कंटप अक्यल्डेंग मंट्स ओगे और इसमें हम बेज देंगे पोस्त आईडि एपनी और चाहे तो आप ऐसे भी पेश सकते हो यहाँ एक ही बात होगी और यहाँ पर मैं कंसोल भी कराकर दिखा देता हूं कि यह टोटल कमेंट्स में काउंट हमारे कितना आएगा अंद्य किया यह देखे रन आया आप मैं क्या करता हूं कमेंट्स एड कर देता हूं इस पॉस्ट पे। काफ़ी सारे चल इस त्ष पोस्ट करता ओं ठीक है और यहाँ पर देखे फाइफ कमेंट्स आ रहा है और एक तो यह बार बार ऐज़िए कमारा और अथेंटिकेशन में एक कंसोल प्रिंट हो रहा है मैं इसको कमेंट कर देता हूं ओके ठीक है यह मेरा फाइथ कांट आ गया था मतलब यह ठीक से काम कर रहा है तो इसमें क्या करते है कुछ एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस क्यारा बारा तेरह अब तो अठार और निस कुछ बीस पच्चिस ऐसे अब देखते हैं कि में और या मैं गैट कमेंट किया हमने एपिया हीट करा दी यह बार बार हमें यह नहीं करानी थी हमने एड़ वाली करानी थी हीट आप देखते हैं गेट कमेंट किया अब देखते हैं कमेंट कावट कितना है 18 ओके एवन ठीक है तो पेज लिमिट आगी पेज आगी यह और लिमिट आगी तो अगर आप चाहिए तो चैट जीपीटी से पूछ सकते हैं कि पीजनेशन मैं कैसे लगाऊं चैट GPT हम चलते हैं कि मेरा भी नेट नहीं चलता यहां पर ओके तो हमारा नेट चल गया है तो हम अपने चैट GPT से पूछते हैं और साथ में हम गईस क्या करेंगे अपनी इसको क्वेरीज भी बता देंगे कि हमारी इस टाइप क्वेरीज है और या इसको इससे हम पैसे पूछते हैं पहले कि यह इसके टॉप पे आगया है इसको साइड विंडो में रखता हूँ कि वाइट कॉर्ड फॉर पेजिनेशन इन नक्ट जैस कि देखे पेज आ गया और यह पर पेज मतलब हमारी लिमिट हो गई स्किप पेज यह लोजिक दिया वा लिमिट और एक्जिकेशन ओके तो यहाँ पर हमने टोटल कमेंट्स भी निकाल लिया है और टोटल काउंट इसके 18 थे अब इसके अंदर हमारे कितने पेजिस है उसको हम डिवाइड कर देंगे टोटल बेस्ट डिवाइड बाइड लिमिट तो मैत इसको रांड और रांड ओफ कर लेंगे से टोटल कमेंट्स डिवाइड बाइड लिमिट ओके अब इसके अंदर कितने टोटल पेज बनेंगे इस कंसोल डॉट लोग यह भी प्रिंट करा लेते हैं और इसको स्टेब लेके जाता हूं इस टोटल पेज बनेंगे टू क्योंकि हमने लिमिट दे रखी थी अठा रही फर्स्ट उसमें आट सोरी 10 की लिमिट हमने दे रखी है तो इसमें बन जाएगी पहले रिजल्ट में टैन आएगा और दूसरे रिजल्ट में एटीन आएग अगर मैं यहाँ पर लिमिट रख देता हूं चार की अब देखे टोटल पेज मेरे अब ज्यादा बनेंगे फाइफ क्योंकि चार पंजे 20 और कितने यहाँ पे टोटल रिकमेंट्स है वो है 18 तो यह ऐसे लोचिक काम करता है साथ में हम इसका जो skip करेंगे फ vị फॉर इजामपल फरस्ट हमने 10 ले लेंगे फिर उसके बाद हम फर्स्ट वाले 10 को skip करके next 10 लें लेंगे वो कैसे करेंगे start index से झोकि Inगने यहाँ पर दीया भी है कैसे Club के वहा कि पेज माइनेस बन इंटू इंटू पर पेज मतलब लिमित तो यहाँ पर हम लिखतेंगे हुआ पहले माइनस करेंगे अपने पेज से सब स्टार्ल इंटू अगे सब सब्साहत में धरी है start index, अब ये मेरा सारा print हो जाएगा, send किया, खिक है अब ये zero है मतलब zero skip हुआ, अब माल लिया की मैंने यहां पर page कर दिया two, skip किया अब देखिए जो starting के मेरा मेरा जो लिमिट थी वो थी चार की अब मैंने टू भेजा तो उसने क्या क्या skip कर देगा वो चार को मतलब जो फर्स्ट जीरो से लेके चार तक जो भी हमारे पोस्ट होगी उनको कर देगा वो skip और जैसे यह मैंने पेज टू करूँगा यह 3 करूँगा तब देखे यह 8 को skip कर देगा मैं 4 करूँगा तब यह 12 को skip कर देगा मैं 5 करूँगा तो यह 16 को ऐसे ऐसे करके यह आगे बढ़ता जाएगा ओके तो start index हो गया total pages हो गए आप चाहे तो अपने API में भी भेज सकते हैं जैसे कि current page page pages total pages क्योंकि हमने यहाँ पर यहाँ पर calculate करके रख लिया है अब आपने क्या करना है जो हमारा यहाँ पर यह आप लेट हो रहा है इसमें आपने skip लगाना है skip में क्या पास करना है start index ओके और साथ में आपने इसमें limit भी होती है लिमिट आपने कितनी रखे भी है आपके जो भी आपने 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 क्वेरी में भेज होगे लिमिट ठीक है और लास्ट में एक्सेक्यूशन ओके यह देखे यह हमारे page nation लग चुकी है मैं आपको दिखा भी देता हूँ अब हम जैसे page 1 पे है और limit हमें रचके दख देते 10 enter किया यहाँ पर देखिए 10 ही total pages 2 आ रहा है current page 1 है जो अग मैं यहाँ पर 2 करूँगा अब देखिए मेरी यहाँ पर current page क्या है 2 और total pages क्या है 2 तो मैं अब front end पर अंदाज लगा सकता हूँ कि मेरे जो total page है और current page equal to हो गया तो मैं further API हीट ना करा हूँ जैसे में 3 यहाँ पर बेज़ूँगा तो 3 पर देखे मेरा कोई भी data नहीं आएगा क्योंकि यह empty है और current page 3 है total page थे मेरे 3 और इसके बात यहाँ पर data यह empty हो गया है मतलब हमारी perfectly fine हमारी pagination भी लग चुकी है हमारे post comment में same pagination मैं क्या करूँगा कोपी करूँगा जो हमारी likes है like लाइक वाला controller इसमें भी मैं यहाँ पर पास कर दूँगा टोटल पेज इस में पेज और लिमिट पेज को मा लिमिट तो टोटल कमेंट्स नहीं आएगा यहाँ पर आएगा हम पहले हमने काउंट निकालना है जैसे कि हमने like वाले में निकालना था same as it is हमने comment वाले में निकालना है comment controller यहाँ पर टोटल काउंट्स कोपी किया यह है मेरा लिमिट comment model like model post id जो इसमें भेजेंगे टोटल पेजी start index ओके और इसमें मेरा ठीक है पेज रह गया पेज यह भी हो गया पेज भी हो गया अब हम यहाँ पे skip start index limit limit and execution इसमें current page भेज देंगे total pages ऑके तो लाइक वाला भी देख लेते हैं get करके पेज लिमिट भेज्च के और पोस्ट इसका आउट देख लेते क्या है इसका ना है पोस्ट लाइक्स पोस्ट लाइक सेम जो हमने अरे जाब लिटो गया पोस्ट आईडी पोस्ट आईडी सेम जाएगा लिमिट लग लेते हैं जैसे की अटैन स्किप और पेज वाद जैसेंट किया पर नोच जेशन प्यरिट टोकन जैसेंट किया यह देखे आ गया है करेंट पेज क्या है वन टोटल पेज टू अगर मैं यहां पर क्यूंकि उसमें आई थिंग दो ही लाइक थे पेज टू करूंगा तो यह मेरा एमटी आना चाहिए हें हमारे निए जो जितने के जितने भी लाइकमा चूकी है उसमें पेजनेशन रख चुक है लाइक बंचुक अ इसमें पेजनेशन लख चुक है कितने पोस्ट पर करेंज हुए लाइच हरह क pandemic में एक्डार मयँं और इसके बाद फिर हम इन API जितने भी हमने API जबना लिया फिर एक नेटिव साइड भी इसको इंपिलिमेंट करेंगे तो ठीक है गाइस अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नहीं टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक केर